जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल में। और दोस्तों आप सभी के लिए एक बड़ी ही अपडेट है और आपको जानना बहुत ज़रूरी है और आपकी सहयोग की बहुत ही ज़रूरत है इस वीडियो के माध्यम से। और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इसमें ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि सभी कैंडिडेट्स का इसमें हेल्प हो सके, सभी को इसका फ़ायदा मिल सके। ओके, तो गाइस पहले भी कुछ दिन पहले airforce X and Y group के जो फॉर्म आए थे आपके, जैसे भी जो नोटिफिकेशन आया था उसमें आपको Age RELAXATION नहीं मिला था। और अभी आप देख रहे हैं आज की डेट में स्क्रीन पे ऑफिशियली जो नोटिफिकेशन के बारे में इन्होंने जो भी है डेट वगैरह दे दी है, और जो नोटिफिकेशन पहले आया था वो सच था, और अभी भी जो डेट यहाँ पर दे रखी है 22 जनवरी से ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं। तो इसमें क्या है कि आपको Age RELAXATION नहीं दिया गया है क्योंकि कोविड नाइन्टीन के अंदर इन्होंने एक vacancy है वो खा गई है, मतलब एक vacancy इन्होंने नहीं करवाई, कंडक्ट नहीं करवाई, तो नहीं करवाए तो इसकी वजह से आप सभी कैंडिडेट्स को पता है कि जिसका किसी का लास्ट चांस था और सभी कैंडिडेट्स का एक एक चांस कम हुआ है। तो ये बहुत ही बड़ी बुरी खबर है एक तरीके की, क्योंकि एक चांस बहुत बहुमूल्य होता है, इसका कीमत आ, मतलब आपको क्या पता, यानी casb को क्या पता। ओके, क्योंकि हर एक स्टूडेंट्स पे क्या बीतती है ये casb नहीं जानती है, इंडियन AIRFORCE के कर्मचारी को जानेंगे इसके बारे में, स्टूडेंट्स के साथ क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो गाइज आप में जो है एक कम्युनिटी नहीं है, आपने पहले उस समय भी कहा था तो हम आपके साथ थे, आज भी साथ हैं, कल भी साथ रहेंगे, जो कहेंगे उस माध्यम पे जाने के लिए तैयार हैं, लेकिन आपको एक साथ आना पड़ेगा और सभी कैंडिडेट्स एक साथ आएंगे तभी इसमें कुछ हासिल होगा। जैसे एसएससी रेलवे में हुआ था उसी तरीके से आना पड़ेगा। अब उस दिन करवाए थे तो 500, 1000, 2000 आ गए होंगे, 10,000 आ गए होंगे ट्वीट, इससे कुछ भी नहीं होगा, कम से कम लाखों की संख्या में चाहिए। अब फॉर्म तो आप सभी को पता है कि टोटल जैसे मान के चलें 10, 15, 20 लाख तक, मतलब 10 लाख के आसपास फॉर्म तो भरे ही भरे जाते हैं। आप मान के चलिए इंडियन AIRFORCE के तो 10 लाख थोड़े स्टूडेंट्स नहीं होते हैं, और हर बार इतने ही फॉर्म फिलअप किए जाते हैं 9 से 10 लाख के बीच में, और उसमें से क्वालिफाइड सत्रह, अठारह हज़ार, बीस हज़ार के आसपास होते हैं। तो गाइज आप जो 10 लाख जो फॉर्म फिलअप करते हैं तो उन सभी कैंडिडेट्स को साथ आना चाहिए ताकि एक मंच पर साथ आकर सबका कुछ भला हो सके और आपको Age RELAXATION मिल सके। आपको Age RELAXATION मतलब दिलाने के लिए सभी सर हैं, जो भी बड़े-बड़े यूट्यूबर्स हैं, जो भी हैं, सभी साथ दे रहे हैं। तो मैं तो यही चाहता हूं कि जो साथ दे रहा है उसका साथ दो एक साथ में, और गाइज उनको सपोर्ट करो, हम भी आपके साथ हैं। और आप जैसे भी जो भी मिशन चलाएंगे उसमें हम प्रति मतलब आपके प्रति एकदम बिल्कुल जैसे भी हमारा जो भी सहयोग रहेगा पूरा का पूरा सहयोग एकदम 100% सहयोग देने की पूरी कोशिश करेंगे। लेकिन इसमें ज़रूरत है टीचर से ज़्यादा एक स्टूडेंट्स को, स्टूडेंट्स को मतलब सभी स्टूडेंट्स को देना पड़ेगा सपोर्ट यहाँ पर, तभी कुछ हो पाएगा। तो गाइज यहाँ पर अभी क्या मिशन ये है कि अभी आपको जैसे ट्विटर पे काम नहीं चलेगा तो देखो ईमेल का वो रिप्लाई नहीं करते हैं, सभी कैंडिडेट्स को पता है, ठीक है। इंडियन AIRFORCE ईमेल का रिप्लाई नहीं करती इतनी जल्दी, और ना ही अभी तक कोई रिप्लाई मिला है हमें। हमने काफ़ी कोशिश किया है और ट्वीट भी किया है, जब आपने चलाया था वीडियो भी बनाया था उस टाइम भी, अभी भी दोबारा से बना रहे हैं और भी बनाएंगे ज़रूरत पड़ेगी तो। और इसके बाद में गाइस बात कर रहे हैं, यहाँ पर सभी सर ने अपना सपोर्ट किया है तो मैं सभी का दिल से शुक्रगुजार हूँ और सभी कैंडिडेट्स को अपना जो हक की लड़ाई है वो लड़नी चाहिए, तभी कुछ इसमें आपको क्रांति लाने की ज़रूरत है, तभी आपका जो हक है वो मिल सकेगा। तो गाइज़ आपके साथ है हम पूरी तरीके से जी जान से, आप टेंशन मत लीजिए और आपको जी जान से आना है मैदान में और जंग को जीतना है। ओके, यही मैं आपसे कहना चाहूँगा। जैसे भी ट्वीट का है या सीएसबी जाने का है, जिस तरीके से जो भी है कोविड नाइन्टीन का, लेकिन ध्यान में रखना है जो भी मुहिम चला रहे हैं वो एक साथ हम अपडेट करते रहेंगे। सभी जो भी टीचर्स हैं, जो बड़े बड़े टीचर्स हैं, क्रिएटर्स हैं यूट्यूब के, तो जो भी आपको गाइडलाइन देंगे उसी तरीके से हम करेंगे। हम तो एक बहुत छोटे मोटे क्रिएटर हैं, तो आप इसमें आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें। हमारे जैसे, हमारे से जितना हो सकेगा हम पूरी कोशिश आपके लिए करेंगे Age RELAXATION दिलवाने के लिए। तो गाइज जैसे भी है कोर्ट जाने की, कोर्ट सॉरी कोर्ट जाने के लिए भी टीचर्स बोल रहे हैं और इसके बाद में जो आपका जो वहाँ पर धरना देने के लिए जा सकते हैं C S B Delhi head जो क्वार्टर है इंडियन AIRFORCE का दिल्ली में। तो गाइज दो ही ऑप्शन है, तो दोनों ऑप्शन में जो भी होगा, या जो आपका ट्विटर वाला है ये तो देखिए एक बार फिर से ताकत दिखाने की ज़रूरत है। तो जैसे भी है इनका इंडियन AIRFORCE को जगाना होगा, इनकी जो नींद लगी हुई है तो इनकी नींद है वो उड़ानी पड़ेगी। तो नींद जो उड़ेगी वो एक साथ आप साथ आएंगे, सभी एक मंच पर साथ आकर साथ देंगे अपना, तभी आपको Age RELAXATION मिलेगा और हंड्रेड परसेंट मिल सकता है यदि आप इसमें एक साथ एकजुटता होकर, आप में एकजुटता है और आप एक साथ इसमें कुछ सहयोग करेंगे तो आराम से हो सकता है। लेकिन ऐसा नहीं होगा कि आपके लिए हम जी जान लगा रहे हैं और आप इसमें बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं कर रहे हैं तो फिर कुछ नहीं होने का गाइज। बात सीधी यही है। और आपको बुरी लगे तो आप डिसलाइक कर सकते हैं, भले मुझे लाइक डिसलाइक से कोई मतलब नहीं होता, मैंने आपको कभी नहीं बोला इस तरीके से, ओके। लेकिन ये जो सच्चाई है ना वो मैं आपके साथ कहना चाहता हूँ। करते क्या है कैंडिडेट्स, कहते हैं कि सर आप वीडियो बना दीजिए, आप वीडियो बना दीजिए, आप ट्वीट कीजिए। हम अकेले के ट्वीट करने से मेरे से क्या होगा? मैंने ट्वीट किया, उसका आप ट्विटर पे जाके देख लेना, मैं, मेरा ट्विटर पे अकाउंट है, लिंक भी मैंने दिया था और आपको वीडियो भी दिखा दूंगा प्रूफ के तौर पे। लेकिन ऐसा नहीं है, आप, हम सब जो क्रिएटर हैं आ रहे हैं, छोटे हैं बड़े क्रिएटर हैं जो भी हैं, हम सब एक साथ आ रहे हैं। तो आपको भी एक साथ आना है, चाहे आप कहीं से भी पढ़ते हो, हमें उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। लेकिन आपको साथ आना, इस जो इस घड़ी में साथ आना बहुत ज़रूरी है सभी कैंडिडेट्स को, ताकि सभी का भला हो सके। आपका एक जो चांस है, आपको पता है सिक्स मंथ की इंक्रीज होती है, मतलब आपकी एज एक बैच में आगे आने वाले बैच के लिए। तो यहाँ पर अब आपके पास बारह मंथ की जो है यहाँ पर एज, मतलब आपकी एज इंक्रीज हो चुकी है। आप समझने की कोशिश कीजिए। फिर भी आपके पास एक चांस आपका गया, यानी आपकी ज्वाइनिंग होगी तब तक इक्कीस वर्ष के भी तो काफ़ी कैंडिडेट्स होंगे, तो उनमें से वो बाहर हो जाएंगे, उनका कोई जो रोल भी नहीं रहेगा। और जो कन्वर्ट किया था जो इन्होंने, वो चलो अच्छी बात है कन्वर्ट कर दिया, करना नहीं चाहिए था ऐसा, क्योंकि उसमें भी काफ़ी स्टूडेंट्स हैं जिनका जो लास्ट अटैम्प्ट था और उसकी वजह से उनकी एज इक्कीस हो जाएगी, तो उनका इनरोलमेंट में वहाँ पर नाम नहीं आएगा और नाम आ जाएगा तो वहाँ पर ज्वाइनिंग नहीं होगी। तो ये देखो, ये बहुत ही ज़रूरी है Age RELAXATION गाइस, बस यही कहना चाहूँगा मैं। और जो भी होगा आपके साथ अपडेट करते रहेंगे। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लें, ताकि जो भी अपडेट होता है वहाँ हम शेयर कर देते हैं सबसे पहले। तो आपसे रिक्वेस्ट यही है कि आप टेलीग्राम पे जरूर जुड़े रहें। जो भी नया आगे का प्लान होगा पूरी तरीके से आपको बताया जाएगा। सीएसबी जाना है या कोर्ट में जाना है और क्या प्रोसेस करनी है, पूरी तरीके से आपके हम साथ हैं। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। और टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करें, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और कोई पर्सनली डाउट है तो इंस्टाग्राम से पूछ सकता है, और उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है आपको। और गाइस ईमेल कर सकता है मेरे को, मैं आपके लिए जो भी आपका सवाल होगा उसका रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। और इसके तौर पे आपको प्रूफ भी दिखा देता हूँ, पहले वाला वीडियो भी हमने बनाया था गाइस, ओके।
तो गाइज आप जो देख रहे हैं यहाँ पर AIRFORCE एग्जाम 2021, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ओके, Age RELAXATION के लिए यहाँ पर आपका लगभग कितना हो गया, 1 वीक हो गया उसको, इस बात को। ओके, ये वीडियो आपके लिए डाला था मैंने और यहाँ पर, अ, काफ़ी स्टूडेंट्स ने डिसलाइक भी किया था। करो, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हम जो हक की लड़ाई लड़ रहे हैं वो बिल्कुल है। अब इंडियन AIRFORCE के साथ एक साथ, मतलब जितने स्टूडेंट्स एक साथ में सपोर्ट करेंगे इस Age RELAXATION के मिशन के अंदर, तो गाइज हेल्प होगा, 100% हेल्प होगा। और यदि 10 15 20 हज़ारों की संख्या में कुछ नहीं होने वाला, से कितना भी जोर लगा ले, मुझे पता है इस चीज़ का। तो एसएससी और रेलवे के स्टूडेंट्स ने किस तरीके से जो अपना जुनून दिखाया था इस जो कंपेन, सॉरी, इसमें आपके मिशन में, तो गाइज यही है कि आपको इस मिशन में साथ देना पड़ेगा, तभी आप इसमें कुछ आपको हासिल होगा। तो हम आपके साथ हैं पूरी तरीके से, यह ना समझे कि हम आपके साथ नहीं है, बिल्कुल 101% आपके साथ हैं। जो भी नया मिशन स्टार्ट करेंगे, किसी भी तरीके की जो भी अपडेट होगी तो आपको सबसे पहले हम देने की पूरी कोशिश रखेंगे और सभी को साथ आने की ज़रूरत है गाइज। जो भी जहाँ से भी पढ़ता है अच्छी बात है, कोई बात नहीं है, सभी टीचर आप आपके जो भी टीचर बेस्ट हैं, सभी महान है टीचर जो पढ़ाते हैं, लेकिन आपको साथ आना बहुत ही ज़रूरी है। मेरी अंतिम जो आपसे रिक्वेस्ट है वो यही है कि आप एक मंच पे आएँ और सभी साथ दें एक साथ। आपका जो जुनून रहेगा, ताकत रहेगी, वो हिला सकती है, युवा ताकत आराम से अपना लोहा मनवा सकती है। तो आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप जो साथ में आए सभी के सभी, जो भी अपडेट होगा जरूर आपसे शेयर कर दिया जाएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अपने जो फ्रेंड्स हैं, अ, जितने भी आपके फ्रेंड सर्कल में जितने भी लोग आते हैं AIRFORCE डिफेंस की जो भी तैयारी करते हैं, उनसे सभी से रिक्वेस्ट करो कि हमें इसमें सहयोग करें। ओके, तो आपसे ये रिक्वेस्ट रहेगी कि आप इसमें ज़रूर से ज़्यादा से ज़्यादा इसमें अपना मिशन में साथ देंगे और आपसे मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ।